दोस्तो ये जीवन बहुत महत्पूं है बहुत सारी चीजे इस जीवन में हम गलत सीखते हैं या यूं कहें कि एक उम्र का ऐसा पड़ाव होता है जब हमें बहुत जादा अकल नहीं होती है आज मैं आपको ये बताऊँगा कि इस जीवन में कम से कम समय में खुद को कैसे बदलें नमर एक समय को व्यर्थ ना करें समय को बेकार ना जाने दें समय का सद्यूपियों करें और खाले समय में भी कुछ ना कुछ सीखते रहें कोई लेंग्वेज हो सकती है कोई मिजिक हो सकता है कोई टांस हो सकता है या कोई एक्टिविटी हो सकती है जिस फिल्ड में आप कमजोर हैं जो आपको अच्छानी लगता है उसके बारे में जादा टाइम दें जादा सीखें जादा जाने नमबर दू, नदर अंदाज करने की कला सीखे, हर चीज पर ध्यान देना, उसके बारे में प्रतिकिर्या देना आपको मूर्ख साबित करता है और कुछ नहीं ज्यादा बूलने वाले लोग मूर्खी होते हैं, सोश समझ कर बूलने वाले लोग पुत्थी मान होते हैं, बुराई और अच्छाई को साथ लेकर चलें, कोई आपकी जरासी तारीव कर देता है, इसमें फूल कर कुपपा होने की जरूत नहीं है, और कोई थोड़ी सी बुरा स्मार्ट फोन को चेक करना बंद कर दें, स्मार्ट फोन का उप्योग कम से कम करें, यदि आपको लगता है आपके काम के लिए, आपके बिजनिस के लिए बहुत जरूरी है, तभी उसका उप्योग करें, हर वक्त स्मार्ट फोन का उप्योग करना कहीं की समझदारी नहीं है और यदि आपको लगता है कि स्मार्ट फोन से आप अपनी लाइफ अपना नाम या दोनों कमा सकते हैं तो स्मार्ट फोन का उप्योग करना कोई गलत बात नहीं है उसे चैक करना भी कोई गलत बात नहीं है नमबर चार कभी भी किसी के निजी जीवन में न जाकें क्योंकि किसी के जीवन में जाकना अच्छे गुणों की निशानी नहीं होती है कुशिश करें कि अच्छे गुणों को धारण करें लोगों के अच्छे गुणों के अंदर जाकें उनकी निजी जिन्दगी में लेना चाहिए अगर नहीं शुरू किया है तो आज से ही शुरू कर दीजे क्योंकि यही कठिन समय में आपका सच्छा दोस्त होता है जब आपके मुसीबत के दिन शुरू होते हैं तो अच्छे अच्छे रिष्टेदार अच्छे दोस्त आपसे किनारा कर लेते हैं यह बचाय करें, exercise करें, walk करें, running करें लेकिन अपने स्वास्थ का पूरा ध्यान रखें दोस्तों चंद बाते हैं जिनसे आप अपना जीवन बदल सकते हैं बाते बहुत सठीक हैं अपने जीवन में ठालिये और जीवन को एक नई उर्जा दीजिए एक नई उचाय दीजिए एक नई क सामयाबी लिखें अपना भूत ध्यान रखें हसते रहें मुश्कुराते रहें खुश रहें जाने बाद